Channel ABROCKZZ Teams. तो मैं आप लोगों के लिए आगे भाइयों मैच कवर करने जो कि खेला जाएगा मलेशियन टी टेन बैश का C S versus W W के बीच एक घंटे सत्ताईस मिनट बाद। बात करें भाइयों इसकी फाइनल team आपको कहाँ मिलेगी लाइनअप्स के बाद। लाइनअप्स के बाद आपको इस, आपको इस मैच की फाइनल team मिलेगी मेरे इस चैनल पर, जिसका नाम है ABROCKZZ dream11 teams. फटाफट आकर इस पर जुड़ो और इधर आप पा सकते हो हंड्रेड परसेंट विनिंग team हर मैच की एंड जीत सकते हो कुछ ऐसे भाइयों जैसे कि आप देख पा रहे हैं। कल का नाइट मैच तो जैसे कि आप देख ही सकते हैं क्या रॉकिंग गया, जैसे कि आप खुद देख ही पा रहे हैं भाइयों। अब वक्त आता है आगे बढ़ने का। सबसे मेन मैं बात कर लूँ इस मैच की, जैसे कि आप लोग सारे जानते हैं कि ये मैच है बहुत ही मतलब मलेशियन लीग साल में एक बार खेली जाती है और अभी अभी ये लीग स्टार्ट हुई है। तो इसमें आप लेस इन्वेस्टमेंट करना, क्योंकि इसमें काफ़ी काफ़ी मतलब दो तीन प्लेयर्स ऐसे हैं जो कि अभी उनका स्टेटस नहीं है, वो थोड़े न्यू प्लेयर्स हैं, इसलिए इसमें आप ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मत करना, लेस इन्वेस्टमेंट करके head to head three member and four member खेलना। वक्त आता है भाइयों अब आपको team दिखाने का, तो चलिए शुरू करते हैं। तो भाइयों मैं यहाँ से बात कर लूँ विकेट कीपर की, तो विकेट कीपर से लेने वाला हूँ भाइयों टॉप का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन जिसका नाम है शाफिक शरीफ। शाफिक शरीफ यहाँ से आपको बहुत बढ़िया बैट्समैन मिलता है, जो कि वाइस कैप्टनसी के लिए ये भी बहुत अच्छी पिक है, क्योंकि भाइयों मैं आपको बता दूँ टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है जो कि अपनी team से काफ़ी बढ़िया जा रहा है। मेन बात आती है बैट्समैन की, तो बैट्समैन से लेने वाला ए आरुद्दीन को, अनवर आरुद्दीन, जो कि मैं आपको बता दूं बहुत ही बढ़िया यहाँ से आपको ये पिक मिल जाती है, जो कि इवन बहुत बढ़िया मेरे को ये वाला प्लेयर लगता है और आप इसके साथ जा सकते हैं। आरुद्दीन अगर आप पिछला स्टेटस देखते हैं तो भाइयों इसका स्टेटस बहुत ही ज़बरदस्त रहा है और बैटिंग साइड इस बंदे की एवरेज है, मतलब ज़्यादा अच्छा नहीं, नॉर्मल है। और आगे से बात करूँ ए फेस की, तो ए ए फेस जो कि मैं आपको बता दूँ ये प्लेयर जैसे कि आपको पता है ये मलेशियन लीग है, तो मलेशियन का मतलब हर एक अलग अलग तरीका होता है खेलने का। तो आपको बता दूँ पता नहीं क्या मतलब ये तो आपको बता दूँ फर्स्ट मैच बैटिंग पिच रहने वाला है और अगर ये चले मतलब अगर इनकी बैटिंग साइड चल गई तो आपकी विनिंग की गारंटी हंड्रेड परसेंट है। और आगे से बात करूँ आर व्यास की, तो आर व्यास यहाँ से आपको एवरेज प्लेयर मिलता है जिसकी की बैटिंग मतलब टॉप ऑर्डर तो नहीं कह सकते, थोड़ी सी मतलब वन डाउन या टू डाउन या फिर कई बार ओपनर भी आ जाता है। तो चलिए भाइयों आगे चलते हैं क्योंकि इनका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा लेट आएगा। सबसे मेन बात आती है ऑलराउंडर की, तो जैसे कि आप सारे लोग जानते हैं यहाँ से मैंने एक बड़े प्लेयर को ड्रॉप किया है ए खान। ए खान बहुत ही अच्छा प्लेयर है, मैं आपको बता दूँ, इसको दो ओवर बॉलिंग भी मिलती है, लेकिन अगर आप इसको चाहो तो अपनी ग्रैंड लीग की team में ले सकते हो, लेकिन भाइयों मैं इसको कर रहा हूँ ड्रॉप। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करूँ आगे से लेने वाला हूँ एस मुनियांडी को, जो कि आपको बता दूँ एस मुनियांडी यहाँ से आपको बहुत बढ़िया पिक मिलती है। डब्ल्यू डब्ल्यू का ये भाइयों प्लेयर है, मतलब ऊपर इनकी team का नाम डब्ल्यू डब्ल्यू है, तो अच्छा ये वाला खेलता है क्योंकि इसको दो ओवर जो बॉलिंग के मिलते हैं उसमें ये कमाल करना जानते हैं कि विकेट्स कैसे लेनी है। और आगे से बात करूँ ए अमीन की, तो ए अमीन प्रेम जे ये प्लेयर आपकी team में होना ज़रूरी है भाइयों, क्योंकि मैं वरना इसको ज़रूरी ना बोलता। भाइयों इसकी खासियत क्या है ना, जो दो ओवर बॉलिंग करेगा अगर उसमें एक या एक या दो विकेटें से लेके जा सकता है, क्योंकि अभी अभी विकेटें गिरने के भी चांसेस तो हैं, मैं ये बात बोल दूँ, भले ही बैटिंग पिच है लेकिन भाइयों चांसेस विकेट गिरने के भी हैं। और ए खान की बात करूँ, दो ए खान है यहाँ पे, तो ध्यान से चुनना आपने ये वाला ए खान चुनना है जो आमिर खान चुनना है, आपको यहाँ से अच्छी पिक मिलती है, सेफ बहुत है आज के मैच के लिए वाली पिक्स। और आगे से बात करूँ एम इदरीस, एम इदरीस के साथ बिल्कुल जाना, ये ना हो कि आप इसको ड्रॉप कर दें। और अगर आप चाहें तो यहाँ से एक और प्लेयर आप इसके जा सकते हैं आर आर कुमार के साथ, ये भी अच्छी पिक है, लेकिन भाई सेफ जाने तो एम एम एड्रिस सबसे बढ़िया है। बात करूँ बॉलर की, तो पी सिंह, पी सिंह का भाई वैसे बहुत बढ़िया, मतलब बहुत बढ़िया खेलता है और पूरा एक्सपीरियंस है, मतलब इसको आराम से ज़्यादा ना बोलूँ तो थोड़ा बहुत मतलब एटी परसेंट ऑफ इसको बॉलिंग का फुल एक्सपीरियंस है। इसके साथ आप जाना ज़रूर क्योंकि नाइन्टी परसेंट सिलेक्शन है, बिल्कुल सेफ प्लेयर है और कोई बढ़िया बात नहीं आज के मैच में दो से तीन भी विकेटें ले जाएँ। आगे से बात करूँ भाई, यहाँ से आपको मिलता है एस सुरेंद्रन, तो एस सुरेंद्रन यहाँ से आपको एवरेज पिक मिलती है, ज़्यादा अच्छा नहीं है, नॉर्मल है। और अगर चाहो तो यहाँ से इसको भी साथ जा सकते हो एयर ऑफ के साथ, लेकिन अगर सेफ जाना है तो ये आपके लिए बेस्ट पिक है। और आगे से बात करूँ भाई डी मॉर्गन की, यार डी मॉर्गन मतलब एवरेज, या ये नहीं बोलता बहुत बढ़िया है ऐसा है वैसा है, ओनली एवरेज पिक है भाई। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो कैप्टन मेरा रहने वाला ए अमीन प्रेम जे। ए अमीन प्रेम जे को चलो कैप्टन जा रहा हूँ क्योंकि मैं आपको बता दूँ थोड़ी रिस्की पिक है, लेकिन कैप्टनसी के तौर पर देखा जाए तो सबसे सेफ यही है। और ए खान मेरा वाइस कैप्टन रहने वाला है। बाकी आप चाहो तो किसी और को आपकी मर्जी, अगर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन किसी को रखना है। बाकी ये रही मेरी कुछ team, बाकी फाइनल team अपने चैनल पे पोस्ट करूंगा। मिलता हूँ भाइयों अगली वीडियो में अगले मैच के prediction के साथ। अभी के लिए बाय फ्रेंड्स, आपका दिन शुभ रहे।